आज हम बात करने वाले हैं Realme के फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट नहीं हो रहा है, इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हम अपने फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट कर रहे हैं, बट यहाँ पर हमारे फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट नहीं होता है और हमें यहाँ पर इस टाइप से प्रॉब्लम आ रही है। देख सकते हैं यहाँ पर ओनली शो करता है कनेक्टिंग, बट वाईफाई कनेक्ट नहीं होता है। तो इस टाइप की अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो इसे ठीक करने के लिए आप यहाँ पर सबसे पहले बैक आइए और यहाँ पर बैक आने के बाद आपको सेटिंग्स में एक ऑप्शन मिलेगा, नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स, इस पे क्लिक करिए। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे स्क्रॉल करिए, आपको मिलेगा बैकअप एंड रीसेट, इस पे क्लिक करिए। क्लिक करके आपको मिलेगा यहाँ पर रीसेट फोन, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स, इस पे क्लिक करिए। अपने फ़ोन का लॉक एंटर करिए और उसके बाद रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करके आपकी वाईफाई, ब्लूटूथ और मोबाइल नेटवर्क की सेटिंग्स रीसेट होगी, कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा। और नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और नेटवर्क सेटिंग्स तीन से चार सेकंड में रीसेट हो जाएगी। और उसके बाद बैक आएंगे, हमने पहले से ये कर लिया है तो बैक आएंगे। अब उसके बाद फिर से बैक आकर अपने फ़ोन को बंद करके चालू करेंगे, यानी कि रीस्टार्ट करेंगे। और फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। उसके बाद हम चेक कर लेंगे फिर से वाईफाई को कनेक्ट करके। तो यहाँ पर इसका पासवर्ड एंटर करेंगे, अब राइट पे क्लिक करेंगे और देख सकते हैं अब वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा। देख सकते हैं हमारी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है और वाईफाई प्रॉब्लम को इस टाइप से आप ठीक कर सकते हैं अपने Realme के फ़ोन में। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।